Assalamu alaikum everyone, hope you all are fine. Those who not subscribe my channel, you must have to subscribe and press the bell icon. Today our topic is Cramer rule. पहले हमने किया था इनवर्स मेथड से, इनवर्स मेथड किया था, आज हम करेंगे क्रैमर रूल करेंगे। ये थोड़ा सा डिफरेंट है उसमें, उससे इनवर्स मेथड से। तो चलें स्टार्ट करते हैं। हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है इसका वो है x plus y is equals to two, two x plus three y is equals to five. सबसे पहले हम इसे मैट्रिक्स फॉर्म में लिख लेंगे, जिस तरह हमने इनवर्स मेथड में भी लिखा था। इनवर्स मेथड मैट्रिक्स फॉर्म में हम कैसे लिखेंगे? वेरिएबल्स के जो कॉफिशेंट हैं उनको लिखेंगे, वेरिएबल सेपरेट लिख देंगे। जिस तरह अब हमारे पास x है, ये हमारे पास वेरिएबल है, जिसके साथ कोई कॉफिशेंट नहीं होता उसका कॉफिशेंट वन होता है। इसका कॉफिशेंट भी वन है और हमारे पास y का कॉफिशेंट भी वन है। तो हम क्या लिखेंगे? वन वन और नीचे हमारे पास x का कॉफिशेंट है टू और y का कॉफिशेंट है थ्री। आगे हम लिखेंगे x और y जो हमारे पास वेरिएबल है इज़ इक्वल्स टू, हम इधर लिखेंगे टू और फाइव जो इज़ इक्वल टू के दूसरी तरफ है हमारे पास। अब हमारे पास जो फर्स्ट मैट्रिक्स है वो है ए, ये है x is equals to है ये b। अब हम क्या करेंगे, x का यहाँ पे हमारे पास x फाइंड आउट करने के लिए इसका फॉर्मूला हमारे पास डिफरेंट है, वो है determinant of A x over A mod. और हमारे पास y का हमारे पास कैसे हम फाइंड आउट करेंगे, y का क्या फॉर्मूला है, determinant of A y over determinant of A. ठीक हो गया। अब हम सबसे पहले निकाल लेंगे डिटर्मि-, डिटर्मिनेंट, क्योंकि अगर हमारे पास डिटर्मिनेंट ही ज़ीरो आ जाएगा तो आगे हम क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेंगे, क्वेश्चन जो है वहीं पर स्टॉप हो जाता है अगर आपके पास डिटर्मिनेंट ज़ीरो आ जाए। तो हमारे पास ए मैट्रिक्स क्या है, वन वन टू और थ्री। इसका हम कैसे डिटर्मिनेंट निकालते हैं, इसको हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, दरमियान में साइन आएगा माइनस का, वन मल्टीप्लाई बाय टू, तो थ्री माइनस टू आंसर आएगा। और हमारे पास ए डिटर्मिनेंट क्या आ गया, one, which is not equal to zero. तो आगे हम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। आगे हमारे पास है, हमने x में ए डिटर्मिनेंट निकाल लिया है, अब हम निकालेंगे, हमारे पास ए एक्स है, ए एक्स का हम निकालेंगे डिटर्मिनेंट।
A x is equals to हमारे पास ए क्या है? वन वन टू और थ्री। अच्छा इधर अब ध्यान से देखें आप, ए एक्स अगर हमने ए एक्स का हमने डिटर्मिनेंट निकालना है तो ये जो फर्स्ट कॉलम होगा, हमने इसकी जगह जो बी मैट्रिक्स है हमारे पास, हमने वो बी मैट्रिक्स लिखना है। जैसे हम फर्स्ट कॉलम की जगह लिखेंगे टू और फाइव और आगे जो हमारे पास लिखा हुआ था वन और थ्री, ये हम वही लिखेंगे, ठीक हो गया? वन थ्री। ये हमारे पास है ए एक्स डिटर्मिनेंट, अभी हमने निकाला नहीं है, ए एक्स हमने लिखा है, ठीक है। हम क्या करेंगे, ए एक्स किस तरह लिखेंगे हम कि जो फर्स्ट कॉलम होगा उसकी जगह पे हमने बी मैट्रिक्स लिखना है और आगे हम वन और थ्री ऐसे ही लिखेंगे। अब हम इसका निकालेंगे डिटर्मिनेंट, जिस तरह हमने ऊपर ए का डिटर्मिनेंट निकाला था। टू को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस वन को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव के साथ, तो टू थ्री ज़ा six minus five is equals to one. ये हमारे पास ए एक्स का डिटर्मिनेंट आ गया। अब हमने ए एक्स का डिटर्मिनेंट निकाल लिया, अब हम निकालेंगे ए वाई का डिटर्मिनेंट। तो हम कैसे निकालेंगे, जिस तरह हमने यहाँ पीछे लिखा था ए एक्स का, ए एक्स में हमने फर्स्ट कॉलम बी का लिखा था और अगला जो कॉलम है वो हमने ए मैट्रिक्स का ही लिखा था, ये वाला। अब हम ए वाई किस तरह निकालेंगे, ए वाई में हमने फर्स्ट वाई है तो हमने फर्स्ट कॉलम इसका ए मैट्रिक्स वाला ही लिखा रहने देना है जो हमारे पास ये था, और जो सेकंड कॉलम होगा सेकंड कॉलम हमने वाई वाला लिख देना है, ठीक, बी वाला लिख देना है, बी मैट्रिक्स में जो था। अब हम इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे। One multiply by five minus two multiply by two, तो five minus four is equal to one. A Y का हमारे पास क्या डिटर्मिनेंट आया, वन। अब हमारे पास जो ये फॉर्मूले थे पीछे एक्स और वाई फाइंड आउट करने के लिए, उसमें हम वैल्यूज़ पुट कर देंगे। एक्स का फॉर्मूला था determinant of A x over A determinant, उसमें हम वैल्यू पुट कर देंगे उसकी, और वाई का था हमारे पास determinant of A Y over A determinant. हमारे पास ए एक्स का क्या आया था, वन। वन को हम डिवाइड करेंगे जो हमारे पास ए डिटर्मिनेंट आया था वन, उसके साथ डिवाइड कर दिया। अब हमारे पास y का जो था ए वाई हमारे पास डिटर्मिनेंट क्या आया वन, और ए डिटर्मिनेंट बी हमारे पास वन है, तो हमारे पास वन को वन पे डिवाइड करें तो वन ही आता है, और y को y की वैल्यू क्या आएगी वन।
वाई वन को वन पे डिवाइड करें तो वन ही आता है। तो हमारे पास एक्स और वाई की क्या वैल्यू आई है, दोनों की हमारे पास वैल्यूज़ वन आई हैं। I repeat it again, our question is Cramer rule. जो हमारे पास क्वेश्चन है उसे हमने किससे करना है, Cramer's rule से, ठीक है। तो उसके लिए हमारे पास क्वेश्चन था x plus y is equals to two और two x plus three y is equals to five. हमने सबसे पहले जो वेरिएबल्स के कॉफिशेंट थे उनको लिख लिया मैट्रिक्स में, फिर एक्स को भी लिख लिया और बी का भी लिख लिया। अब हमारे पास ये जो एक्स वाई हैं Cramer rule में हमारे पास इनके फॉर्मूले डिफरेंट हैं। तो हमारे पास एक्स का जो फॉर्मूला था वो था A x determinant over A determinant और वाई का था y is equals to A y determinant over A A determinant. सबसे पहले हम ए डिटर्मिनेंट निकालते हैं, क्योंकि अगर हमारे पास डिटर्मिनेंट ज़ीरो आ जाता है तो हमारा क्वेश्चन वहीं पर स्टॉप हो जाता है। तो हम ए डिटर्मिनेंट निकाला, उसका आंसर हमारे पास आया वन। फिर हमने निकाला जो ऊपर था ए डिटर्मिनेंट तो निकाल लिया, अब हम निकालेंगे ए एक्स डिटर्मिनेंट। वो निकाला एक्स वाले में जो फर्स्ट मैट्रिक्स होगा ए का, उसकी जगह पे हम लगाएंगे जो बी था, बी मैट्रिक्स था वो लिख देंगे और आगे वाला हम ऐसे ही लिख देंगे, ठीक हो गया। उसके बाद हमारा इसका डिटर्मिनेंट क्या निकला, वन। उसके बाद हम निकालेंगे ए वाई का डिटर्मिनेंट, उसके लिए वाई एक्स, तो हम सेकंड वाला जो कॉलम होगा वो हम लिखेंगे बी का और फर्स्ट वाला जो ए का था वो ही लिखा रहने देंगे। अब इसका हमारे पास क्या डिटर्मिनेंट आया है, इसका भी वन आया है। अब हमने फॉर्मूले में जो एक्स और वाई के फॉर्मूले थे उनमें हमने वैल्यूज़ पुट कर देनी है। तो हमारे पास जो वैल्यूज़ थी ए एक्स की और ए की, यहाँ पे भी ए वाई और ए की जो थी वो हमने वैल्यूज़ पुट कर दी। तो हमारे पास एक्स और वाई की जो वैल्यूज़ आई हैं वो दोनों की आई हैं वन। तो x is equals to be one है और y is equals to be one है। Hope you understand this video. For more videos please like, share and subscribe my channel. Allah Hafiz.